हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल गुरुकुल ट्यूशन में। तो आज के इस वीडियो में हम कंटिन्यू कर रहे हैं Factors एंड मल्टीपल्स को। तो Factors एंड मल्टीपल्स में आज के इस वीडियो में हम देखेंगे divisibility test of two three four five six seven eight nine ten eleven. Okay, तो Factors एंड मल्टीपल्स में आगे बढ़ने से पहले ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसको हम आज कंप्लीट करेंगे और इससे क्या होगा, इससे हमें Factors एंड मल्टीपल्स समझने में काफ़ी आसान होगी। वीडियो को शुरू करने से पहले कंटेंट मेरा अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और कोई डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो या फिर मेरे को पर्सनली मेल कर सकते हो। मैं मेल आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, feel free to contact me. तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम डिविजिबिलिटी टेस्ट में देखेंगे टू का डिविजिबिलिटी टेस्ट। तो डिविजिबिलिटी टेस्ट ऑफ टू में क्या होता है, कोई भी नंबर टू से कब डिवाइड होगा, जब उसका वंस प्लेस पे टू, फोर, सिक्स, एट या जीरो होगा। सो डिविजिबिलिटी ऑफ टू कब पॉसिबल है, the divisibility of two is possible if digit at ones place. यदि कोई नंबर है, कोई नंबर गिवन है, उसको हमें चेक करना है कि that number is divisible by two और not. सो उसका हम क्या चेक करेंगे, उसका वंस प्लेस पे जो डिजिट होगा उसको हम चेक करेंगे कि वो इन सब नंबर्स में से कोई एक नंबर है या नहीं। Okay, that numbers are zero, two, four, six, eight. ठीक है, तो zero, two, four, six, eight में से कोई भी एक नंबर यदि वंस प्लेस पे अवेलेबल है तो वो नंबर क्या होगा, that will be divisible by two. तो इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल क्या होगा, suppose I am taking a number eighty four, okay, और eighty four is divisible by two और नॉट. तो इसको हम कैसे चेक करेंगे, तो ये एक नंबर है, ओके, गिवन नंबर जो यहाँ पे बोला है गिवन नंबर, उसमें हम क्या चेक करेंगे, ones place, ones place, ones place पे क्या चेक करेंगे, डिजिट को चेक करेंगे, डिजिट को, ये digit four, okay, that digit is four. वो डिजिट क्या होना चाहिए, ये जो डिजिट्स आप देख रहे हो इन्हीं पांच डिजिट में से एक डिजिट होना चाहिए। तो जैसे कि आप देख रहे हो फोर, तो फोर यही पांच डिजिट में से एक डिजिट है। So we can say that this eighty four will be divisible by two. तो वो भी चेक कर लेते हैं कि होगा कि नहीं होगा। So we divide it by two, two four जा eight, zero, four will come down, two two जा four, zero. So it is completely divisible by two. Okay, so in this way we can check a number is divisible by two or not. So this was the divisibility testing for two. Now we will see the divisibility testing of three.